Hello friends, welcome back to my YouTube channel Vishal jihuli. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूं doctor BR Ambedkar muzaffarpur university के bsc math honours के पार्ट टू का फुल syllabus. इस वीडियो में मैं आपको पार्ट टू का फुल syllabus बताऊंगा, साथ ही आपको बताऊंगा कि आपके एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आते हैं। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें कि हमें कौन-कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना होता है, तो सबसे पहले फिजिक्स जो होता है हमारा सब्सिडरी होता है, जो कि सौ नंबर का होता है। केमिस्ट्री भी सब्सिडरी होता है, जो कि हमारा सौ नंबर का होता है। हिंदी इंग्लिश भी सौ नंबर का होता है, चाहे तो आप सौ नंबर का हिंदी ले लें या फिर सौ नंबर का इंग्लिश ले लें, या फिर अगर आप चाहें तो पचास पचास नंबर के हिंदी और इंग्लिश रख सकते हैं। फिर ये जो तीनों होता है, ये यहाँ से लेके यहाँ तक, ये आपका तीनों जो होता है आप इसको सब्सिडरी कर सकते हैं। हिंदी इंग्लिश को भी आप सब्सिडरी कर सकते हैं। और ये तीनों होता है, इसका नंबर आपको जो मेन आपका लास्ट में जो थर्ड ईयर में जो आप एग्जाम दीजिएगा तो उस समय जो आपका सर्टिफिकेट आएगा उस पर इस तीनों सब्जेक्ट का नंबर नहीं जुड़ेगा, आपको सिर्फ मैथ्स का नंबर जुड़ता है। मैथ्स पेपर वन का, पेपर टू का, पेपर थ्री का, पेपर फोर का, ऐसे करके आपका जो आठ पेपर होता है पूरे के पूरे आठ पेपर का मैथ्स का सिर्फ नंबर जुड़ता है और दूसरा किसी भी चीज़ का नंबर नहीं जुड़ता है आपके फाइनल ईयर के रिजल्ट में। तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको मैथ्स पेपर थ्री और मैथ्स पेपर फोर देना होगा, जो कि आपका ऑनर्स सब्जेक्ट है। मैथ्स ऑनर्स आपने लिया है तो मैथ्स पेपर थ्री और मैथ्स पेपर फोर आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैं इसी का syllabus आपको बताऊंगा, मैथ्स पेपर थ्री की और मैथ्स पेपर फोर की। आप इस दोनों को सब्जेक्ट समझ सकते हैं, पेपर थ्री को एक अलग सब्जेक्ट और पेपर फोर को एक अलग सब्जेक्ट, जो कि मैथ्स का ही है। तो सबसे पहले bsc math part 2 का syllabus दो पार्ट में बटा हुआ है, पेपर थ्री और पेपर फोर। पेपर थ्री आपका सौ नंबर का होता है और पेपर फोर भी आपका सौ नंबर का होता है। कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस है, कुछ नियम है जो कि आपको समझ जा-, समझ लेना चाहिए। आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करने से पहले आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए। कुछ इंस्ट्रक्शंस क्या-क्या है। Each question paper is divided into group. हर एक क्वेश्चन पेपर जो आपका पेपर वन और पेपर टू था वो अपने आप में डिवाइडेड हुआ। जो आपका जो पेपर वन था, आपका जो पेपर वन था वो अपने आप में कुछ ग्रुप्स में डिवाइडेड होगा, तीन या चार ग्रुप में आपको डिवाइडेड होगा। कितने ग्रुप में डिवाइडेड होगा मैं अभी आगे आपको बताने वाला हूँ। तो वो कुछ ग्रुप्स में डिवाइडेड होगा और यहाँ पे पूरे मिला के हर एक क्वेश्चन पेपर जो होगा उसमें बारह क्वेश्चन होंगे। हर एक क्वेश्चन पेपर में बारह क्वेश्चन होंगे, जिसमें से any six to be answered selecting at least one from each group.
बारह क्वेश्चन में से आपको कोई भी सिक्स, आप कोई भी छः क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं, लेकिन आपको क्या करना होगा, आपको ध्यान रखना होगा कि हर एक ग्रुप में से आप एक सेलेक्ट करें। जैसे मान लीजिए कोई पेपर है जो कि तीन ग्रुप में डिवाइडेड है, तो अगर आप छः क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं तो आप यहाँ से, आप यहाँ से एक क्वेश्चन कम से कम, कम से कम यहाँ से एक क्वेश्चन और यहाँ से एक क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन आपको ऐसे देना होगा। फिर आप चाहे तो यहाँ से जो तीन बचा हुआ है वो यहाँ से दे सकते हैं। तो यहाँ से आप चार क्वेश्चन का आंसर दिए, यहाँ से एक और यहाँ से एक, ऐसे करके आप दे सकते हैं आंसर। तो इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो most of the question contains two questions as A and B, जिसमें से आपको जो क्वेश्चन रहेंगे बारह क्वेश्चन, तो ज़्यादातर उसमें से क्वेश्चन जो रहेगा कहने के लिए बारह रहता है, लेकिन उसमें से ज़्यादातर क्वेश्चन में ए और बी दो क्वेश्चन रहता है। हर एक क्वेश्चन में ए और बी करके दो क्वेश्चन दिया हुआ है। जैसे मान लीजिए आपका क्वेश्चन नंबर वन है तो उसमें क्वेश्चन नंबर वन का एक ए रहता है और क्वेश्चन नंबर वन का ही एक बी रहता है। ऐसे करके आपको क्वेश्चन दिया हुआ रहता है। तो इसके बाद candidates have to attempt both options of the same questions. मान लीजिए कोई भी क्वेश्चन है, इसमें से ऑप्शन क्वेश्चन नंबर ए है और क्वेश्चन नंबर बी है, फर्स्ट क्वेश्चन का ए और बी है। तो अगर आप चाह रहे हैं कि हाँ मेरा फुल का फुल नंबर आए, आपका पूरा नंबर उठे, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, इस दोनों क्वेश्चन का आंसर एक ही क्वेश्चन का आंसर में से ये दोनों का आंसर आपको देना होगा। मतलब कि अगर आप क्वेश्चन वन का दे रहे हैं आंसर तो आपको क्वेश्चन वन ए और बी दोनों का लिखना होगा। आप ऐसे नहीं कर सकते हैं कि question number two, question number one का ए लिख लिए और क्वेश्चन नंबर टू का बी लिख लिए, आप ऐसे नहीं कर सकते हैं। अगर आप क्वेश्चन नंबर टू का आंसर देना चाहते हैं तो ए और बी दोनों का आंसर आपको देना होगा क्वेश्चन नंबर टू का। मतलब जो भी आप क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा उसका दोनों आंसर आपको देना होगा, ए और बी दोनों का। इसके बाद हम लोग अगर आगे बढ़ें तो आगे हम लोग देखेंगे पेपर थ्री के बारे में। सबसे पहले हम लोग पेपर थ्री के बारे में देखेंगे। पेपर वन और पेपर टू का आपने एग्जाम दे दिया है पार्ट वन में। पार्ट वन में आपका पेपर वन और पेपर टू था, यहाँ पे आपको पेपर थ्री और पेपर फोर पढ़ना है। तो यहाँ पे जो पेपर थ्री है, पेपर थ्री में सबसे पहले तीन ग्रुप में देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपको पेपर थ्री को तीन ग्रुप में बांटा गया है। सबसे पहला ग्रुप है ग्रुप वन, ग्रुप टू और ग्रुप थ्री। इसको जो क्वेश्चन पेपर में आपको ग्रुप ए, ग्रुप बी और ग्रुप सी दिया रहता है, या फिर कभी-कभी आपको group one, group two, group three दिया रहता है। ज़्यादातर टाइम में आपको ग्रुप ए, ग्रुप बी और ग्रुप सी दिया रहता है। तो सबसे पहले ग्रुप वन में यानी ग्रुप ए में आपको जो बुक पढ़ना होता है उसका नाम है रियल एनालिसिस, जिससे आपको चार क्वेश्चन आते हैं। रियल एनालिसिस से अकेले चार क्वेश्चन आते हैं, जिसमें से आप कम से कम आपको एक का जवाब देना ही होगा।
पहले भी मैंने आपको बताया है पिछले वाले पेज में, देखिए यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि आपको कम से कम at least one from each group, आपको कम से कम एक का आंसर देना ही होगा हर ग्रुप से। तो यहाँ से जो ग्रुप वन है या फिर ग्रुप ए कहिए, इसमें आपको रियल एनालिसिस बुक पढ़ना होता है, उसमें से चार क्वेश्चन में से कम से कम एक का आंसर आपको देना होगा। फिर ग्रुप सेकेंड है या फिर आप इसको ग्रुप बी भी कह सकते हैं, इसमें आपको जो बुक पढ़ना रहता है उसका नाम है इनफाइनाइट सीरीज। इनफाइनाइट सीरीज में से आपको तीन क्वेश्चन आते हैं, तो इसमें से भी वही कंडीशन है कि आपको कम से कम एक का आंसर देना होगा। फिर आपका जो है ग्रुप थ्री या फिर आप इसको ग्रुप सी भी कह सकते हैं, इसमें आपको जो बुक पढ़ना रहता है उसका नाम है अब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा या फिर कुछ लोग इसको बुलियन अलजेब्रा भी कहते हैं। तो यहाँ से आपको पाँच क्वेश्चन आते हैं। देखिए ये सबसे ज़्यादा वेटेज वाला चैप्टर है और यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, यहाँ से आपको पाँच क्वेश्चन आते हैं। लेकिन एक बात का आप और ध्यान रखिएगा कि ये जो अब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा है या फिर बुलियन अलजेब्रा जिसको बोला जाता है, ये चीज़ आपने एलेवेंथ में नहीं पढ़ा है और ये चीज़ आपको आगे पढ़ना है, bsc maths में डायरेक्ट आके पढ़ना है। इसमें आपको क्या पढ़ना रहता है, इसमें आपको ग्रुप वगैरह के बारे में पढ़ना रहता है। और इसके बाद अगर हम लोग बात करें पेपर नम-, पेपर फोर की, तो पेपर फोर अगर हम लोग देखें तो पेपर फोर में क्या है, पेपर फोर को चार पार्ट में डिवाइड किया गया है, यानी चार ग्रुप में डिवाइड किया गया है, group one, group two, group three और ग्रुप फोर। इसको आप कह सकते हैं group A, group B, group C और ग्रुप डी भी कह सकते हैं। तो इसमें आपको सबसे पहला जो बुक पढ़ना रहता है ग्रुप वन में, वो आपको पढ़ना रहता है वेक्टर कैलकुलस या फिर वेक्टर एनालिसिस जिसको बोलते हैं, वो आपको पढ़ना रहता है। इसमें से आपको तीन क्वेश्चन आते हैं। फिर ग्रुप बी या ग्रुप टू आप कह सकते हैं, उसमें से आपको डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़ना रहता है। डिफरेंशियल इक्वेशन नाम की बुक आपको पढ़नी रहती है, लेकिन डिफरेंशियल इक्वेशन आपको तभी समझ में आएगी जब आपने पेपर वन में डिफरेंशियल कैलकुलस और इंटीग्रल कैलकुलस बना के गए हैं, तभी आपको समझ में आएगी, वरना डिफरेंशियल इक्वेशन आपको ऊपर से उड़ जाएगी। तो इसमें आपसे तीन क्वेश्चन आएंगे, फिर वैसे ही आपको कम से कम इसमें से एक क्वेश्चन का आंसर देना होगा। फिर पे जो आपका ग्रुप थ्री है, ग्रुप थ्री या फिर आप इसको ग्रुप सी भी कह सकते हैं, इसमें से आपको कितने क्वेश्चन आते हैं, तो इसमें से आपको पूरे के पूरे तीन क्वेश्चन आते हैं। इसमें से भी तीन क्वेश्चन में से कम से कम आपको एक का आंसर देना होगा। फिर आपका जो ग्रुप फोर है, इसमें डायनेमिक्स आता है। डायनेमिक्स आता है, जिससे आपको तीन क्वेश्चन रहते हैं। तीन क्वेश्चन में से कम से कम एक का आंसर आपको देना होगा। तो देखिए पूरे मिला के यहाँ से तीन, तीन छः, तीन नौ और तीन बारह क्वेश्चन आते हैं, जिसमें से कम से कम आपको छः क्वेश्चन का आंसर देना होगा और कम से कम इसमें से एक क्वेश्चन का आंसर आपको देना होगा, कम से कम इसमें से एक, इसमें से एक और कम से कम इसमें से एक। ये चीज़ आपको सिलेक्ट करना होगा। देखिए आपने यहाँ से एक क्वेश्चन का आंसर दिया, यहाँ से एक क्वेश्चन का, यहाँ से एक क्वेश्चन का और यहाँ से एक क्वेश्चन का आपने आंसर दे दिया। अब आपने जब यहाँ तक आंसर दे दिया तो देखिए आपने एक, दो, तीन और चार क्वेश्चन का आंसर दे दिया, बच गए दो क्वेश्चन। तो दो क्वेश्चन आप चाहे तो इसी ग्रुप से दो और क्वेश्चन दे सकते हैं, या फिर आप चाहें तो इस ग्रुप से इस ग्रुप से दे सकते हैं, या फिर इस ग्रुप से इस ग्रुप से दे सकते हैं, या फिर मतलब आप कहीं से भी दे सकते हैं। लेकिन ध्यान इसी बात का रखना है कि कम से कम हर ग्रुप से एक एक क्वेश्चन का आंसर आप दे रहे हैं। तो चलिए यही था आपका BSc math part 2 का syllabus. अभी के लिए इतना ही। Thanks for watching. अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और आप एक बात का भी ध्यान रखिएगा कि मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पे अभी BSc math part 1 का जो lalji prasad book का सॉल्यूशन है वो अभी अपलोड कर रहा हूँ, लेकिन अगर आप लोगों की डिमांड आती है तो मैं पार्ट टू का भी लालजी प्रसाद सर की बुक के सॉल्यूशन बहुत जल्दी ही अपलोड करूँगा। चलिए अभी के लिए इतना ही।